हेलो एबरिवन वेलकम टू ओनलाइन पोर्टल आप दा इंजिनियर्स जैसा कि आपको मालूम है कि इस समय कुरोना टाइम चल रहा है तो हमारे मेकेनिकल इंजिनियरिग में कुछ सब्जेक्ट रिमेनिंग रह गए थे तो उसी की कड़ी में हम लोग प्रोसेसिंग में लगे ह करेंगे और स्टुडेंट आप ये मस सोचिएगा कि हम लोग जैसा ऑफलाइन में पढ़ाते थे उसमें ऑनलाइन में आपको जरा सा भी डिफरेंस लेक्टर मिलेगा आपको कंप्लीट कंटेंट मिलेगा और उस कंटेंट में आप थोड़ा सा धैर रखके पढ़िएगा और बीच बीच में वीडियो को पॉच करके आप उसको स्क्रिन सोट भी ले लिया करिएगा और यहां पर जो हम सब्जेक्ट इस्टार करेंगे तो हम सबसे पहले आपको ये बता दें कि देखे जैसा हम लोग आफलाइन में करते थे हमारी टीम दोरा कि हम लोग कोई भी अब्जेक्टिव बुक जैसे मेकेनिकल में अगर हम बात करें तो हमारी आरेस खुरमी बहुत ही हाइलाइटिड बुक है और दूसरी आरके जैन अब्जेक्टिव बहुत ही हाइलाइटिड बुक है तो हम लोग आफलाइन क्लास में ये सारी बुक्स को डिसकस करते थे लेक लेकिन हम यह भी कवर करेंगे कि जैसा कि 18-20 साल में हमारे प्रीवियस एर में SSC-JE में जो भी कोश्चन्स आये हुए हैं मैनुफेक्चरिंग प्रोसेस से रिलेटर या अधर इंजिनेरिंग एक्जाम जैसे स्टेट इंजिनेरिंग एक्जाम हो गया एरिगेसर इंजिनेरिंग हो गया आपका रेलवे हो गया यूपी ट्रिपल सी जै हो गया तो अधर इंजिनेरिंग एक्जाम में जैसे भी कोश्चन्स आये होंगे उन सारे कोश्चनों को भी हम यहां पे सॉल्व कराएंगे और साथ में गेट इस और पीएस्यू से भी अधरिय जरूर रखिएगा तो चलिए इस्टूडेंट आज हम आपको अपना मैनुफेक्चरिंग प्रोसेस में पहला टॉपिक स्टार्ट करते हैं जैसा कि देखें student, आप जानते हैं, इस subject का नाम है manufacturing process, तो इसमें आप समझेगा कि ये क्या होता है और इसके थुरू हम क्या गरते हैं, तो देखे, manufacturing का मतलब होता है उतपादन और process का मतलब होता है प्रक्रम, तो इसका मतलब ये subject हमारा उतपादन प्रक्रम से related है, means जो हम जितने भी useful goods या product हम बनाते हैं, वो किसी न किसी process के थुरू बनाते हैं, तो उसमें देखें, उन जो processes के थुरू हम उस product को बनाते हैं, तो उसी process को हम learn करते हैं, और वही process हमारा कहलाता है manufacturing process, तो चलिए, ज़्यादा समयना लेते हुए, हम से यह topic की और बढ़ते हैं, जैसा कि देखें, सबसे पहले जब हम किसी raw material की बात कर रहे हैं, raw material, जिसे हम बोलते हैं, कच्चा पदार्थ, कच्चा पदार्थ, तो जो earth से raw material निकलता है, उस raw material को हम क्या करते हैं, पहले pulverized form या powder form में तोड़ते हैं, और किसके माद हम से तोड़ते हैं, तो बड़ी-ब plant लगे होते हैं, जिसे हम मिल बोलते हैं, उन मिल से हम क्या करते हैं, उसे छोड़े-छोटे powder form या pulverized form में तोड़ते हैं, जब ये raw material हमारा pulverized form में तोड़ जाता है, तो उसके बाद उस raw material को हम क्या करते हैं, melt करते हैं, melt मतलब पिखलाते हैं, furnace में पिखलाते हैं, और पि है धलाई करना धलाई करना तो अब इस रो मैटेरियल को हमने पल्वराइज फॉर्म में कनवर्ट किया उसके बाद उसे हमने मिल्ड करके कास्ट किया कास्ट करने के बाद हमारा एक क्या ऑब्जेक्ट तयार हो गया एक ऑब्जेक्ट हमारा तयार हो तो दूसरा देखिएगा, पहला तो हम कास्टिंग के थूरू इस raw material को तयार करते हैं और दूसरा देखिएगा, उसी pulverized form को, उसी pulverized या powder form को सपोच करिए कि ये एक container हो जाए और इसमें ये pulverized form को भर दिया जाए मतलब powder form को भर दिया जाए और यहां से इस तरीके से एक die लगा दी जाए इस तरीके से एक die हो जाए और ये punch हो जाए जब इसे हम इस पे press करेंगे, जब ये object आएगा और यहां पे ऐसे press होगा तो ये shrink करेगा और इतना force लगा कर इसको press करते हैं कि ये shrink करकर अपने minimum volume को achieve कर लेता है तो उसके बाद जब इसे हम हटा लेते हैं तो यहां पर जिस shape का, जिस shape का ये die हमारा होता है उसी shape का एक object तयार हो जाता है और इसी process को हम बोलते हैं powder, metallurgy, धात, विज्ञान तो दूसरा हमारा होता है powder, metallurgy धात, विज्ञान, इसे हम हिन्ने में कहते हैं धात, विज्ञान तो देखे, बेसिकली जब हम किसी भी product को इस universe या इस earth में achieve करते हैं तो यही दो process से हम achieve करते हैं पहला casting के थुरू बनाते हैं और दूसरा powder, metallurgy के थुरू बनाते हैं अब इन दोनों माध्यम से बनाने के बाद, जो हमारे पास object तयार होता है यह देखे, यह जो object हमारे पास तयार होता है अब इस object की बात कर रहा है तो क्या ये object हमारा finally हमारे use के लिए तयार हो गया है या इसके बाद अब इस object पे हमें कोई process करने की जरूरत नहीं है तो ऐसा नहीं है देकि कुछ cases में हम direct casting करके object को use कर लेते हैं कुछ cases में हम powder metallurgy के द्वारा बने हुए product को direct use कर लेते हैं लेकिन maximum cases में ऐसा नहीं होता है जैसे हमें बहुत लंबी बिलेट हमारी casting के त्रूर बन गई है उसे हमें छोड़े-छोड़े टूड़ो में use करना है तो उसे हम क्या करेंगे cut करके use करेंगे या हमारे पास minimum छोटी लंद की एक बिलेट बनी हुई है और हमें बहुत ज्यादा लंद की जरूत पड़ेगी तो उसे हम आपस में क्या करेंगे जोडेंगे, welding करेंगे और फिर उसे हम use करेंगे तो उन सारे processes को ही हम करने के लिए एक subject बनाए manufacturing process तो अब यहां से हमारा manufacturing process start होता है I hope आपको यहां तक सारी चीजे clear हुई होगी चलिए, अब आगे हम बात करते हैं देखे, अब यहां से हम लोग क्या करते हैं उस process की बात करते हैं कि हम manufacturing process में कौन सा use करेंगे, तो चलिए देखे देखे, student जब हम process की बात करेंगे process तो अब यह process यानि की manufacturing process हम basic कितने तरीके से कर सकते हैं तो manufacturing process हम basically तीन तरीके से कर सकते हैं चलिए, आपको दिखाते हैं देखे, सबसे पहले देखे, आगर हम first process की बात करेंगे तो हम यहां पे लिख रहे हैं Negative manufacturing, manufacturing process Second हम लिख रहा है Positive manufacturing, process और थर्ड हम लिख रहा है Zero manufacturing, process तो चलिए समस्से हैं ये तीनों कैसे किये जाते हैं तो देखें जो casting के बाद हमारे पास object बना था धलाई के बाद उस object को हम finally अपने useful product में convert करने के लिए केवल इन ही तीनों processes का use करते हैं इन में से देखें, सबसे पहले हमने लिखा Negative manufacturing process तो negative का मतलब क्या हुआ? आप समझें, negative का मतलब हमें loss से मतलब होता है loss का मतलब, जैसे देखें, एक हम अगर example लेने इस तरीके से support करिए इस lens का हमारे पास object तयार हुआ था casting के बाद या इसको हम पुरा इस तरीके से एक rectangle shape दे दे रहे हैं अब हमें जरूरत ही देखें हमें required जदा इसके छोटे-छोटे टुकडो को इसके इस size, इस size और इस size के टुकडो की जरूरत थी तो हम क्या करेंगे, इस object को यहां से cut करेंगे यहां से cut करेंगे, और यहां से cut करेंगे कुछ tool लगाएंगे, कुछ machine लगाएंगे, कुछ process technique लगाएंगे और इसे क्या करेंगे, cut करेंगे आप देखे, cut जब करेंगे तो यहां से कुछ न कुछ material हमारा क्या होगा loss होगा scrap के रूप में जाएगा तो वही loss हमारा क्या कहलाएगा negative manufacturing process कहलाता है तो आई होप आपको यहां पर समझ में आगया होगा कि जब हम required shape और size को achieve करने के लिए किसी भी object को काटते हैं तो उस process को हम negative manufacturing process कहते हैं अब देखे, पहला तो हमने काट दिया अच्छा second आप देखिएगा अगर हम suppose करिए suppose करिए इसी diagram में हम देख लेते हैं कि मान लिजे कि हमें इसकी इतनी पतली layer को जैसे हम देख रहे हैं कि इतने की बात कर रहे हैं इतने की बात कर रहे हैं देखे, अगर हम केवल इतनी layer को हमें हटाना था मतलब इस width में केवल हमें इतनी width की required थी और इतना width हमारे लिए बेकार था तो हम यहाँ पे cut ना करके grinder machine यूज़ करेंगे और grind मतलब जब बहुत थोड़ा material अगर हमें यहाँ से remove करना हो तो वहाँ पे हम cut ना करके grind कर देंगे, abrasive action कर देंगे और material को remove कर देंगे तो इस तरीके के process को भी हम negative manufacturing process के नाम से जानते हैं क्योंकि required object को achieve करने के लिए इस material को हम क्या कर रहे हैं? remove कर रहे हैं तो इस तरीके से यह होता है हमारा नहीं get to manufacturing process इसका example देखिएगा example आप देखिएगा, कौन-कौन सा example है, तो पहला example, जब हम metal को दो भागों में काट रहे हैं, तो वो हमारा क्या हो जाएगा? metal cutting metal cutting process second हमने क्या किया? material को remove किया था, grinding के मादें सामने cut नहीं किया था, remove किया था, तो वो हमारा क्या हो जाएगा? metal removing process process, अब इसी में हम लोग देखते हैं, जो हमारा lathe machine हो गया, sapper हो गया, planer हो गया, slaughter हो गया, drilling हो गया, boring हो गया, planning हो गया, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं, lathe, shaper, planer, drilling, boring, या या etc, जो भी इस category में आएंगी, वो हमारी कहला आएंगी, negative manufacturing process, next आप आईए देखते हैं, positive manufacturing process, अब इसमें क्या होगा, जैसे support करिये, कि इस object को हमने casting के थुरू बनाया था, लेकिन हमें इससे भी अधिक length की जरूरत थी, इससे भी अधिक length की, जैसे आपने देखा rail की पट्रियां, अब 100 km rail की पट्री को तो हम धलाई करके बना नहीं सकते हैं, 40-40 feet, 20-20 feet के टुकडों में हम cast करते हैं, और फिर उसे हम क्या करते हैं, जोडते जाते हैं, जिससे एक बहुत बड़ी length हमें achieve हो जाते हैं, तो हम क्या करते हैं, दो या दो से अधिक object को, अब यहाँ पे एक दूसरा हम object लेंगे, और क्या करेंगे, इस object को यहाँ पर आपस हैं, जैसे spot welding, जब welding technology हम आपको पढ़ाएंगे, तो वहाँ पे spot welding में कोई भी filler material यूज नहीं होता है, तो अभी आप उस अपवाज में मत ध्यान दीजेगा, अभी के वाल यहाँ पे देखें, कि जब हम welding करते हैं, तो extra filler material हम यूज करते हैं, दो या दो से धिक object को, weld या ज देख लिजेगा, जैसे इसके example की बात करेंगे, तो हमारा क्या हो गया, welding, soldering, braging, etc. तो इस तरीके से यह हमारा होता है, negative manufacturing process, next आईए देखते हैं, zero manufacturing process, तो इसमें क्या होगा, required object को achieve करने के लिए, हम उस जो हमारे पास casting के बाद का जो product था, उस पर कोई भी process करेंगे, लेकिन उससे ना material remove होगा, और ना ही material add होगा, बट हमें required element achieve हो जाएगा, तो इस तरीके के process को कहते हैं, zero manufacturing process, it means no loss, no profit, कैसे, देखें, ऐसा ने, energy loss होगा, required object को हम प्रात करेंगे, तो हम energy लगाना पड़ेगा, लेकिन जो product हमारा बनेगा, उस product से ना कोई material loss होगा, और ना उस product में कोई material add होगा, जैसे, example आप इसका देख लीजे, देखें, अगर इसके लिए हम example की बात करेंगे, तो आप देखें, rolling, rolling process, bending operation, bending का मतलब क्या हुआ, जैसे देखें, इस तर करना था, इस object को bend करना था, और bend कैसे करना था, ऐसे हमें achieve करना था, ऐसे, तो यहां पे हम क्या करेंगे, एक roller लगाएंगे, इस object को hit करेंगे, और hit करके इस तरीके के final product को हम achieve कर लेंगे, तो यहां से ना material add होगा, और ना material remove होगा, तो इस तरीके के bending operation को हम कहते हैं, zero manufacturing process, तो student हमारे पास केवल और केवल तीन ही manufacturing process पूरे word में available होते हैं, अब इन ही तीनो manufacturing process की category अलग-अलग बनाई गई है, तो हम अब start करेंगे इन ही तीनो manufacturing process में, देखें, पूरा जो हमारा production technology, जैसे आप डिपलोमा में first year, second year, third year में पढ़ते हैं, production technology first, production technology second, workshop technology, production automation, manufacturing process first, manufacturing process second, MTT यानि की machine tool technology, तो वो सारी चीजे इसी तीनो manufacturing process के अंतरगर आ जाती हैं, तो अब हम क्या करेंगे, यहां से one by one शुरू करेंगे, देखें सबसे पहले हम topic start करेंगे negative manufacturing process का, जब यह complete हो जाएगा, तो हम start करेंगे positive manufacturing process का, और जब यह complete हो जाएगा, तो हम start करेंगे zero manufacturing process का, आप थोड़ा सा धैर बनाग रखिएगा, और थोड़ा time जरूर लगेगा, क्यूंकि हम courses करेंगे, सारे previous year की exam, even then, SSC के pre के साथ साथ SSC JEE के mains के भी questions को हम यहां पे discuss करते हुए चलेंगे, कि जैसे हमारे इस topic से related, कब, कितने बार, किस year में, कितने नम्मर का, कौन-कौन सा question mains में आया है, तो उससे आपको एक idea यह लग जाएगा, कि यह topic हमारा SSC JEE mains से related भी कुछ important है या नहीं, चलिए, आगे बढ़ते हैं, तो देखिए, अब हम लोग कौन सा topic स्टार्ट करेंगे, negative manufacturing process, चलिए, हम देखिए, स्टार्ट करेंगे, negative manufacturing process, तो आईए, आप यहां से देखिएगा, negative manufacturing process, means metal को हमें क्या करना है, cut करना है, तो इसका हम दूसरा नाम लिख सकते हैं, metal, cutting, या आपलिक में हम metal को cut करने के साथ remove भी कर रहे थे, तो हम यह लिख सकते हैं, metal, removing, process, metal removing process, तो अब इसी topic से हम स्टार्ट करेंगे, देखिए, आपने फर्स्ट year में, sorry, third year में, MTT में आपने पढ़ा होगा, एक subject आपको मिला था, MTT, machine tool, technology and maintenance, MTTM, तो वो कहां मिला था आपका, यह topic उसी में आपको मिला था, तो हम क्या करेंगे, इसी के बारे में discuss करेंगे, तो देखिए, जो material को हम cut करते हैं, वो कितने तरीके से cut कर सकते हैं, तो आए उस पर discuss करते हैं, तो जब किसी material को हम cut करते हैं, तो basically, दो तरीके से हम cut करते हैं, देखिए, दोनों तरीका आपको यहाँ पर discuss करते हैं, पहला तरीका हमारा होता है, conventional, conventional, अब इसी देखिए, metal cutting या metal removing को ही हम machining के नाम से जानते हैं, इन दोनों को ही हम किसके नाम से जानते हैं, machining, machining process, तो यहाँ पर देखिए, conventional, machining, process, और दूसरा हमारा होता है, non-conventional, machining, process, देखिए, conventional का मतलब, पराम परागत, machining प्रक्राम, और non-conventional का मतलब, आपरम परागत, machining प्रक्राम, तो समझेगा, यह दोनों देखिए, जब हम किसी material को कारते हैं, तो इन ही process के थुरू कारते हैं, या conventional या non-conventional, इसका दूसरा नाम होता है, traditional machining process, और इसका दूसरा नाम होता है, non-traditional machining process, जैसे हमने लिखा था, पराम परागत, तो उसी तरीके से यह, इसे आपराम परागत, या गैर पराम परागत, machining process कहते हैं, चलिए समझते हैं, यह दोनों क्या होते हैं, देखिए, जब हम किसी material को कारते हैं, तो हमारे पास tool की requirement होती है, machine की requirement होती है, और कुछ power source की requirement होती है, यह basic requirement होती है, तो इनहीं के माध्यम से हम material को कारते हैं, तो आईए देखते हैं, देखिए, जैसे सब कोच करिए, कि एक हमारे पास इस तरीके का workpiece हो, इस तरीके का workpiece हो, अब इस workpiece को, चाहिए आप rectangle मालने जी, किसी भी तरीके से, अब इस workpiece को दो टुकडों में, तीन टुकडों में, या ये कह लिजे कि इसकी इतनी width को काटके remove करना था, ऐसे हैं, इसकी इतनी width को काटकर remove करना था, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक इस तरीके का tool लगाएंगे, इस तरीके का tool लगाएंगे, और इस tool को इस direction में आगे बढ़ाएंगे, तो ये material क्या होगा इतना material करता हुआ बाहर निकल जाएगा दूसरे तरीके से आप ये देख लिजे कि ऐसा material होगा और उसको जब final एक diagram बनता था तो कुछ हम लोग ऐसा बनाते थे आपको याद आएगा धीरे-धीरे और material ऐसा remove होता हुआ चला जाता था तो इस तरीके से पहला machining process हमारा होता है जब material को remove करते हैं सिकेंड आप देखे क्या होता है सपोज करिए ये वर्कपीस था अब यहाँ पर हमें एक tool ऐसा बना दे रहे हैं एक ऐसा tool बना दे रहे हैं और यहाँ पर एक pump लगा दे रहे हैं और यहाँ पर एक section दे रहे हैं और सपोज करिए कि यहाँ पर एक liquid हम ऐसा fill कर दे एक liquid और यहाँ पर हमें एक pump लगा दे pump लगा दे और यह हमारा क्या हो जाए nozzle हो जाए nozzle हो जाए तो हम यहाँ से देखेंगे कि जब इस pump को on करेंगे high velocity से on होगा तो यहाँ क्या होगा यह liquid ऊपर की और सक करेगा और सक करने के बाद यह liquid क्या करेगा जब इस nozzle से गुजरेगा तो इसका pressure और velocity ज़दा होगी और वो high pressure और high velocity से यह इसके छोटे-छोटे molecule को अपने साथ बाहर ले जाने लगेगा और क्यों ले जाएगा क्यूंकि इस work piece की जो total kinetic energy होगी वो kinetic energy total convert हो जाती है pressure energy में और वो pressure energy वहाँ पे heat energy में convert होती है दिन उन दो molecule यानि कि work piece के जो दो या दो सेधिक molecule आपस में बने हुए हैं वो क्या होगे उनका bond weak होगा और वो molecule क्या होंगे बाहर जाने लगेंगे तो इस तरीके से material remove होने लगेगा तो देखें दो process हमने आपको बताया पहले process में ये tool हमारा इसके साथ direct touch हो रहा है और ये material को remove कर रहा है यहाँ पे अगर इसे हम tool मालने और इसे हम work piece मालने तो यहाँ पे हमारा क्या हो रहा है tool और work piece के बीच में कोई contact नहीं हो रहा है बीच में एक working medium क्या कर रहा है act कर रहा है material को remove करने के लिए तो इसे क्या होगा metal remove हो रहा है तो tool और work piece के बीच में कोई physical contact नहीं हो रहा है तो जहाँ भी इस तरीके का machining process दिखेगा student जिसमें tool और workpiece का physical contact हो और material remove होगा या cut होगा उस तरीके की सारी machining process हमारी कहलाएगी conventional machining process और दूसरा आप देखेगा जहाँ पर tool और workpiece का कोई physical contact नहीं होगा वहाँ पर सारी machining हमारी कहलाएगी non conventional machining process तो चलिए अब इसके कुछ difference है कुछ important point है जो exam में आए भी है और आ भी सकते हैं तो चलिए हम आपको बताते हैं कि काउन काउन से important point हैं तो यह diagram remove करते हैं और हम उस important point को note करना शुरू करते हैं देखें यहीं पर note करते हैं इस तरीके से ऐसा इसे बना रहन दीजिए और ऐसा देखिए अगर हम एक column बनाएं और इधर हम लिखें conventional और इधर हम लिखें non-conventional तो देखें दोनों में difference के हैं conventional machining process और non-conventional machining process पहले वाले में आपने देखा था conventional में tool हमारा क्या हो रहा था work piece से direct physical contact में हो रहा था उसका भी एक diagram यहां परालक से आपको बना के दिखा दे रहे हैं देखें वो ऐसा हो रहा था इस तरीके का work piece रहेगा और इस तरीके का हमारा tools पे act करेगा और यह material ऐसा बाहर remove होगा चिप के form में यह जब भी material जाएगा यह किस form में जाएगा चिप form में जाएगा और इसमें जब भी material remove होगा वो छोटे छोटे pulverized form या slurry के form या paste के form में remove होगा तो चलिए point by point हम लोग देखते हैं अगर हम point one की बात करेंगे देखे conventional में टूल वर्कपीस से क्या है direct contact है तो यहाँ पर हम लिखते हैं tool and workpiece are directly directly हमारा क्या है contact या physically contact हमारा कह सकते हैं है ना यदि हम non-conventional में देखते हैं तो हमारा क्या होगा tool यहाँ पर होगा और workpiece यहाँ पर होगा तो tool और workpiece में हमारा क्या होगा physical contact नहीं होगा मतलब indirect contact होगा tool है indirectly अपना action कर रहा है लेकिन directly work नहीं कर रहा है directly कौन सा work करेगा इसमें जो fluid होगा वो directly करेगा तो हम कह सकते हैं tool and workpiece workpiece WIP का मतलब workpiece समझेगा are indirectly contact indirectly contact second point के अगर हम बात करेंगे तो देखें second point में यह जो material remove होगा conventional में वो किस form में remove होगा chip के form में remove होगा और non conventional में जो material remove होगा यही आप coordinate factory 2000 14 या साथ 2013 वाले exam में आया हुआ था non conventional में जो material remove होगा वो किस form में remove होगा pulverized या powder form या slurry के form में form of chip chip के form में remove होगा और उसमें देखेगा material remove in form of pulverized pulverized कह सकते हैं powder कह सकते हैं और slurry slurry मतलब गाढ़ा paste होता है जो material का होता है चलिए third point की बात कर रहे हैं देखें next point हमारा क्या होगा यह जो material remove होगा तो इसमें आप देखें यह जो chip जा रही है यह हमारे लिए scrap material है wastage material है इसका हम use नहीं कर पाएंगे तो इसमें conventional में scrap material क्या होता है बहुत जादा निकलता है और non-conventional में बहुत molecular level पर machining होती है छोड़ी-छोड़े molecules remove होते हैं तो यहां पर scrap material कम निकलता है तो चलिए next point हम लिख लेते हैं देखें more scrap more scrap और यहां पर हम लिख लेते हैं less scrap scrap का मतलब material remove हो के बाहर जैसे chip के form में जा रहा है उसकी बात कर रहे है next देखते हैं यदि हम बात कर रहे हैं cutting force की कितना cutting force कि इसमें लगेगा तो देखें यह conventional है इसमें material को तोड़ने के लिए इस tool के द्वारा बहुत जादा cutting force अप्लाई करेंगे तब यह material chip के form में remove होगा और इसमें देखें tool यहां है work piece यहां कोई cutting force नहीं लगाना पड़ रहा है बस power लगा रहे हैं और उस power के थूरू इस pump को चला रहे हैं operate कर रहे हैं और यह pump high velocity liquid को impact अगर करेंगे आसके material remove कर रहा है तो हम कहा सकते हैं देखें non-conventional में cutting force की कोई requirement नहीं होती है लेकिन conventional में बहुत ज़्यादा यानि की high cutting force required होता है तो हम यह लिख सकते हैं next point देखें required और non-conventional में हम लिख सकते हैं no cutting force required no cutting force required तो इस तरीके से यह cutting force हो गया अब अगर power consumption की बात करेंगे कि किसमें कितनी ज़्यादा power लगती है तो देखें आपको भी पता है यह conventional मसीनिंग क्या होती यह से लेट से पर प्लेणर उनको operate करने के लिए कम power की requirement होती है लेकिन non-conventional में इन पूरी मसीनों को operate करने के लिए अधिक power क्या होती है तो इस तरीके से हम इसमें करेंगे देखें conventional में low power लगता है और non-conventional में high power required होता है power required और non-conventional में हमारा क्या होगा more power required इस तरीके से हमारा power की बात हो गई अब अगर हम बात करेंगे surface finishing की तो देखे surface finishing किसमें अच्छी आएगी अभी अगर molecular label पे machining कर रहा होगा जैसे आप सपोच करिए कि जब कुएं से पानी खिसते हैं तो जो पानी उसके बाट पर गिरता है वो बाल्टी से छलक कर तो वो क्या होता है धीरे-धीरे उससे क्या होता है उस जो कुएं की बाट होती है वो उस पानी के छलकने से धीरे धीरे उसका material remove होता जाता है और उसकी सतह क्या होती है चिगनी होती जाती है तो मतलब अगर molecular level पे हम material को remove करते हैं तो उसकी surface finish ज्यादा अच्छी मिलेगी किसकी अपेक्छा इसकी अपेक्छा conventional की अपेक्छा तो हम कर सकते हैं conventional में surface finish low मिलेगी और non-conventional में better surface finish मिलेगी है ना तो चलिए देखें इस point पर जैसे इतना point हमने note कर दिया तो आप इसको skin sort ले लिया करिये या हमढ़ जाते हैं और उसके बाद या copy pin लेके उसको note कर दिया करिये ये सारे highlighted और important point होते हैं exam के point आ बात करते हैं देखें जब हम बात कर रहे थे surface finish की तो देखें conventional में हमारा क्या होगा poor surface finish पूबर surface finish produce और non-conventional में हमारी क्या होगी better surface finish मिलेगी है ना बेटर surface finish produce चले अब यह तो हो गई surface finish की बात अच्छा एक चीद देखिएगा जब हमें किसी वर्कपीस पर सपोर्च करिए कि कोई रेक्टेंगलर बर्कपीस हमारा था यदि उसकी एज को sharp करना सार्प मतलब तीशड करना हो तो दोनों में कौन सा process apply कर सकते हैं non-conventional में कोई liquid की jet जाएगी और वहाँ पर क्या करेगी वो jet sharp एज नहीं बनाएगी वो पूरी एज को ही खतम करने की कोशिस करेगी जैसे इस एज को अगर sharp करना हो तो यह liquid क्या करेगा इस एज को ही break करना शुरू कर देगा लेकिन non-conventional में क्या होगा कि यह tool आएगा और इधर से नीचे से edge को cut करेगा और इधर से edge को cut करेगा और एक proper maintain, well maintain और एक create sharp edge produce कर देगा तो हम हम यह कह सकते हैं कि अगर हमें किसी work piece पर sharp edge यानि कि तीछड धार जैसे आप knife देखते हैं अगर knife को किसी liquid की धार से तेज करना चाहेंगे तो वो क्या होगा नहीं produce हो पाएगा बलकि उसकी edge खराब हो जाएगी लेकिन अगर उसी knife पे हम कोई tool लगाएंगे जैसे grinder लगाए तो उस पे better तरीके से produce हो जाएगा तो हम कह सकते हैं देखें conventional में हम कह सकते हैं sharp edge can be produce can be देखें sharp edge can be produce और non-conventional में हम कह सकते हैं sharp edge cannot be produce इस तरीके से हमारी sharp edge हो गई next point अगर हम बात करें blind machining की blind machining का मतलब ऐसा निया अंधा होल जैसे आप समझेगा blind machining क्या होती है देखें उसको भी देख लीजे suppose करिए कि इस तरीके से एक pipe हो और इस pipe का ये सीरा हमारा क्या हो ऐसे close हो ये सीरा close हो और इस pipe के internal surface के finishing करनी हो तो देखें एक tool अगर यहां से अंदर की तरफ ऐसे जाएगा इधर से तो रास्ता बंद है और ये pipe पूरी तरीके से circular है cylindrical है तो जब ये tool अंदर तक जाएगा तो यहां पर क्या होगा ये कुछ दूर तक जाएगा उसके बाद इसको अंदर की चीजे नहीं दिखाई देंगे तो मतलब conventional में अगर हम किसी tool को अंदर भेजेंगे और इसकी machining करना चाहेंगे तो ये possible नहीं हो पाएगा लेकिन अगर इसी को non-conventional में करना चाहें तो देखे इस liquid के साथ एक और diagram आपको बना के यहां पर दिखा दे रहे हैं ऐसा देखिएगा सपोर्च करिए कि जैसे देखिए एक हमारे पास इस तरीके का कोई slot हो और यदि हम slot के इस internal surfaces पे machining करना चाहें इसकी दिवालों पे तो वहां पर कोई tool कुछ दूर चाहने के बाद अगर इसके बीच में gap बहुत कम होगा तो tool अंदर जाए नहीं पाएगा तो वहां conventional machining fail हो जाएगे तो हम क्या करेंगे इस slot से थोड़े से छोटे size का एक tool बनाएंगे एक tool बनाएंगे ऐसे और इस tool को यहां से ऐसे ले जाएंगे और इसको हम connect करेंगे देखे यहां पर इस तरीके से ऐसे connect करेंगे और अभी simple ही बता रहे है जब इसको हम लोग machining में पढ़ेंगे तो और detail में बताएंगे और इसको हम यहां से work piece में connect करेंगे और यहां पर इस work piece को चारो तरफ हम इस तरीके से एक container में रखेंगे इस work piece को हमें container में रखेंगे और उस container में हमें एक liquid भर देंगे एक liquid fill कर देंगे देखें, liquid fill कर दिया हमने अब क्या होगा, कि ये liquid ये जो tool हमने बनाया था इस tool के बीच में जो gap था ये जो work piece से थोड़े से छोटे size का हमने tool बनाया था तो यहाँ पर देखें, एक gap था तो उस tool और work piece के gap में वो liquid आकर क्या हो जाएगा fill कर जाएगा, जब liquid fill कर गया, तो देखें, tool और work piece के बीच में कोई physical contact नहीं है, बीच में हमारा क्या है एक liquid fill कर गया, उसी liquid को हम या तो die electric fluid कहते हैं, या electrolyte fluid कहते हैं, simple सा, जैसे N-A-C-E-L, मतलब नमक का घोल अगर हम कहा दें, तो हमने यहाँ पर भर दिया है, तो अब क्या करेंगे, जब इसको हम power source से, power source support करिये, DC power supply से हमने इसको connect कर दिया, एक को हमने negative terminal दे दिया, और एक को हमने positive terminal दे दिया, जब हम power supply on करेंगे, तो electron electron negative terminal से होकर positive terminal की और जाने लगेंगे, और यहाँ पर देखे liquid होने के कारण, यह electron क्या करेंगे, flow करने लगेंगे, क्यों flow करेंगे, क्योंकि यह liquid की electric conductivity जदा होगी, ऐसा liquid हम यूज करते हैं, तो जब electron flow करेंगे, तो यह liquid यहाँ पर क्या होगे, electric conductivity के कारण, अपने आयनों में टूटेंगे, ionite होंगे, और वहाँ से heat generate होगी, जिससे इस work piece के material धीरे-धीरे क्या होगे, active होने लगेंगे, और वहाँ से वो remove होने लगेंगे, केवल यहीं से नहीं, इसकी पूरी surfaces पर जहां तक यह tool हमारा है, तो सारे work piece के material एक साथ धीरे-धीरे remove होने लगेंगे, इसी process को student हम लोग किस नाम से जानते हैं, EDM, जब हम लोग EDM को अलग से पढ़ेंगे, तो उसको और अच्छे तरीके से specify करेंगे, यहाँ तो केवल example हमने लिया था, EDM का मतलब electro discharge machining, तो हमारा कहने का मतलब यहाँ यह समझाने का था, कि अगर हमने कोई slot की machining करनी हो, जहाँ single point या multiple point tool जाने में दिक्कत हो, तो वहाँ पर इस तरीके का slot का tool बनाएंगे, उससे छोटे size का, और liquid fill करेंगे, और machining करके complete कर देंगे, तो उससे हमारा क्या हो जाएगा, product का surface बेटर तरीके से finish हो जाएगा, चलि अब आते हैं अपने इस object पर, blind hole पर, blind hole का मतलब देखे, अगर यह tool हमारा कुछ दूर तक गया, फिर अंदर हमें दिख नहीं रहा है, कि कितनी depth of cut लेनी है, कितनी width लेनी है, है ना, अंदर finish हो पा रहा है और नहीं हो पा रहा है, और material जो remove हो रहा है, वो अंदर ही भरता चला जा रहा है, तो इस तरीके से क्या होगा, जैसे कोई बंद कुआ हो, आप एक तरफ से आप बंद करके नीचे चले जाएगे, तो आप machining नहीं कर पाएगे, तो हम क्या करेंगे, फिर इस work piece को, इसकी internal surface को remove करने के लिए, इसे से थोड़े से छोटे size का, इसके size से थोड़े से छोटे size का एक tool बनाएंगे, और देखें, यह हमने tool बनाया, अब इस tool को हम क्या करेंगे, या negative या positive terminal से connect करेंगे, और इस work piece को भी, अगर इसको negative किया है, तो इसको positive करेंगे, तो इस तरही के से connect करेंगे, और दोनों के बीच में liquid भर देंगे, liquid भरने के बाद, यहीं पूरा process apply कर देंगे, तो इसके पूरे surface की machining एक साथ हो जाएगी, और accurate better तरीके से हो जाएगी, तो इसी हम कहते है blind hole machining, है न, तो इस तरीके से यह possible होगा non-conventional में, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं, blind hole, blind hole machining, cannot, possible, और यहाँ पर क्या होगा, blind hole, machining, possible, इस तरीके से यह blind hole हो गया, अब चली देख लेते हैं, intricate shape और size, मतलब कुछ कठिन संदजना जैसे हमारी होती है, कठिन का मतलब देखे, जैसा suppose करिए, कि हमारे पास, इस तरीके का कुछ object मिल जाए, ऐसा देखे, जैसे कोई हमारे पास, ऐसे कोई sap हो, इस तरीके से, इस तरीके से sap हो, अब इस sap की अगर, upper surface पर finishing करनी है, lower surface पर finishing करनी है, एक साथ, तो यह क्या होगा, जब tool उपर से लगेगा, अब यह tool की direction चलेगी, तो यह कुछ ऐसा चलेगा, तो यहाँ पर छूड जाएगा, यहाँ पर machining नहीं होगी, यहाँ पर होगी, यहाँ पर होगी, और यह हो सकता, इतना material को काट के remove कर दे, तो इस तरीके से, अगर कुछ ऐसी cuttings नहीं हो, जिस पर हम, conventional के through machining, नहीं कर पाएंगे, तो same यही process को, हम इस पर apply कर देंगे, और आसानी से हो जाएगा, तो हम कहा सकते हैं, जो intricate safe होता है, वो conventional से नहीं कर सकते हैं, है ना, intricate, safe, cannot, possible, और यहाँ पर हम कहा सकते हैं, intricate, safe, can, possible, अब possible, और किसलिए possible होगा, for machining, इस तरीके से, यह हमारा हो गया, next, एक और, देखे हैं, तो और सारे point, जो exam से related, objective points, highlighted थे, वो हम आपको यहाँ पे, discuss कर रहे हैं, next, एक और last point है, जैसे उस पर देख लीजे, यह हम material removal rate की बात करें, it means MRR, पदार्थ के remove होने की दर, तो आपको पता होगा, कि अब, conventional में, material chip के form में, बहुत ज़्यादा dip top cut, और bit लेकर remove हो रहा था, तो उसकी material removal rate, ज़्यादा होगी, और non-conventional में, powder या slurry के form में remove हो रहा था, तो उसकी removal rate क्या होगी, बहुत कम होगी, तो इस तरीके से, यहाँ पर last point हम लिख सकते हैं, देखें, यह हम लिख सकते हैं, यह हो जाएगा, high, MRR, और यहाँ पर, इस पर हम लिख सकते हैं, low, MRR, MRR का मतलब material removal rate, पदार्थ के remove होने की दर, तो चलिए, इसको यही पर रोकते हैं, और दूसरा topic discuss करते हैं, क्यूंकि, I hope आपको, conventional और non-conventional से related, जितने भी difference से, अच्छी तरीके से, समन में आ गए होंगे, अगर फिर भी कोई doubt रह जाता हो, तो आप comment box में comment कर दिया करिएगा, उसमें आपको वहाँ पर reply मिल जाएगा, चलिए आगे हम बात करते हैं, अब एक और बात कर लेते हैं यही पर, अच्छी देखें, हमने देखा, कि machining दो तरीके से हमने आपको सिखाई, एक conventional और एक non-conventional, conventional में क्या हो रहा था, material चीप के form में remove हो रहा था, और non-conventional में powder या slurry के form में remove हो रहा था, चलिए एक और देख लेते हैं, अच्छा जैसे देखे, सपोज करिए, हम grinding process करते हैं, जैसे यह grinder wheel हो गया, जब यह move करेगा, तो यहां से छोड़े छोड़े particle remove हो गये, grinding operation में क्या होता है, यह tool हो गया, और यह work piece हो गया, दोनो physical contact में है, तो physical का मतलब, यह हमारा किस के अंतरगत आ जाना चाहिए, conventional के अंतरगत आ जाना चाहिए, लेकिन दोनों में जो material remove हो रहा है, वो किस form में remove हो रहा है, pulverized form में remove हो रहा है, pulverized form का मतलब किस में आ जाना चाहिए, non-conventional में आ जाना चाहिए, तो इसलिए इसको हमने अलग category में define किया, ना इसे conventional में रखा, और ना non-conventional में रखा, इसको हमने third अलग से category define किया, वो third category जो हमारी हो गई वो हो गई abrasive action machining abrasive का मतलब वहाँ पे abrasive मतलब आप घर सी action के तहट material remove होगा तो next हम लिख सकते हैं third abrasive action machining तो इस तरीके से abrasive action machining हमारी होती है अब इसमें आपका example जैसे इसके चली अब तीनों के example नोट करते हैं वन वाई वन ये सब हटा देते हैं चली देखें हमने negative manufacturing process लिया था और उस पर हमने जो topic हम लोग start किये थे इसकी जो category हमने बनाई थी पहला हमने बनाया था conventional दूसरा हमने बनाया non-conventional और third हमने बनाया abrasive action machine तो अब इन तीनों का example हम लोग लेते हैं देखें conventional में जो भी example हमारा होता है जैसे लेत shaper planar drilling boring है न एट्सेक्ट्रा इस तरीके से ये सारे हमारे conventional के example होगे non-conventional का example देखिएगा जैसे edm ecm ebm lbm usm ujm wjm इनके पूरे meaning देख लिजे ये क्या होते हैं क्यूंकि कभी कभी एकाथ बार exam में इसका पूरा नाम भी पूछा गया हो और I think या तो DMRC में या फिर ordnance factory में पूछा गया है तो वो देख लिजेगा चली देखे पूरा नाम देखते हैं ebm का मतलब होता है electron edm electro discharge machine electro discharge machine machining ecm का मतलब होता है electro chemical machining m of c का मतलब machining edm electron beam machining next lbm laser beam machining next हमारा हो गया USM ultra sonic machining next हमारा हो गया m of c m of c next हमारा हो गया UGM ultrasonic jet machining ultrasonic jet machining wgm यह होता है water jet machining next होता है pam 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 का मतलब होता है देखिए चलिए चलिए यहीं पर लिख दे रहा है next हमारा होता है pam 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 का मतलब होता है plasma arc machining plasma arc machining या इसे हटा के यहां पर देखिए abrasive action machining abrasive का मतलब जो एक दूसरे पर abrasive जैसे इसको हमने ऐसे ऐसे घुमा रहा है तो यह क्या हो रहा है abrasive action हो रहा है ऐसे ऐसे हम कर रहा है तो यह दोनों के material remove होगे अगर यह hard होगा यह soft होगा तो यह की कि इसकी विलास्टी कितनी जादा है अगर एक की विलास्टी जादा होगे तो वो कम remove होगा या दोनों के शेम होगे तो लगबग सेम remove होगे तो इस सरीके से abrasive action हम करते है तो इसका example देखिएगा देखे जैसा हम लोग honning पढ़ते है honing process honing process जो हम लोग cylinder piston cylinder देखते हैं उसके जो internal surface पर finishing करते हैं वहाँ पर हम honing process apply करते हैं next हम देखिए lapping process next loose cutting process super finishing process है ना grinding grinding भी सी के अंतर गताएगा process या operation कुछ भी कह लिजे process next हम देख लिजे इस तरीके से super finishing process हो गया loose cutting process हो गया lapping process हो गया honing process हो गया burnishing process हो गया है ना buffing process buffing process burnishing process तो इस तरीके से etc और भी हैं तो इस तरीके से ये सारे हमारे abrasive action machining के अंतरगर आते हैं और ये non conventional और ये conventional आप देखें patience रखिएगा सारे process को हम one by one discuss करेंगे और आपको अच्छे तरीके से समझाएंगे पहले हम लोग let machine में shaper, planar, slaughter, operation पे metal cutting के बारे में पढ़ेंगे फिर हम लोग non conventional पे पढ़ेंगे फिर हम लोग honing process, slapping process, super finishing process क्या होते हैं ये सब जानेंगे तो इस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे तो ये तो था basic हमारा थोड़ा सा introduction difference conventional non conventional के बारे में चलिए आप इसे skin sort ले लिजे और इसके बार आगे हम लोग बढ़ते हैं आप देखिए student हम लोग start करेंगे conventional में कौन सा process हम start करते हैं देखिए हम लोग conventional में start करेंगे तो पहला topic हम लोग start करते हैं metal cutting metal cutting cutting process देखिए इसको हिंदी में कहते हैं धात करतान प्रक्रम धात करतान प्रक्रम अब हम लोग इसी topic के बारे में पढ़ने जा रहे हैं कि जो हम लोग metal को काड़ते हैं वो कैसे काड़ते हैं क्या क्या लगा अगर काड़ते हैं और किस operation के तहद काड़ते हैं तो उसी chapter को आप लोग पढ़ते होंगे एक book में mttm अपने पढ़ा होगा mttm उसी का एक part है ये उसी का एक part है तो यहां mttm लिखना पुरा सही नहीं रहेगा चलिए अब देखें जब हम धात को काड़ते हैं तो सबसे पहले देखें point by point हम लोग पढ़ते हैं तो किसी work piece को काटेंगे और किसके माधेम से टूल के माधेम से काटते हैं तो बिना tool के हम कोई भी material को काट नहीं पाएंगे है ना और किसको काटते हैं वर्कपीस को काटते हैं और जब इस tool को operate करना होगा तो कौन operate करेगा कोई machine operate करेगी तो machine हो गई अब इस machine को operate करने के लिए किसकी requirement होगी power source AC या DC next आप बात कर लीजे अब cutting करना है तो force तो लगेगा ही बिना cutting force के material remote नहीं होगा है ना next हम बात करते हैं अब देखें कोई material हमारा cut रहा है तो किस condition में cut रहा है उसके बारे में भी जानना जरूरी होता है तो उसे हम लोग कहते हैं cutting condition cutting condition next हम लोग बात करते हैं देखें ये सब जरूरी element होते हैं अब ये टूल जो यूज कर रहे हैं हम लोग देखें ये टूल यूज कर रहे हैं तो इसके material के बारे में भी जानना जरूरी होता है अब इस टूल के नॉमन प्लेचर यानि कि टूल एंगल के बारे में भी बहुत जरूरी होता है तो वो भी एक हमारा required element हो जाता है तो जिसको हम लोग कहते हैं tool geometry tool geometry या इसी को tool नॉमन क्लेचर कहते हैं अब आप समझें कि ये इतना important point है कि SSCGI mains में दो बार आ चुका है 15-15 नॉम्मर में बस के वाल इतना लिख देता है कि define tool geometry या tool norman क्लेचर तो इस तरीके से ये important question होता है दो बारे से में में आ चुका है 15-15 marks में और objective 1-1 question में तो आता ही रहता है तो इस तरीके से ये हमारे required element होते हैं किसके लिए? इसको लेंगे? टूल को लेंगे है ना? तो यहीं से हम लोग start करते हैं देखें जब हम लोग tool को लेते हैं तो tool basically होता क्या है? एक material का ही बना हुआ object होता है tool उसी को माल लेते जैसे किसी के माध्धम से अगर किसी चीज़ को हम काटते हैं तो जो चीज कटती है वो work piece कहलाता है और जिस चीज़ के माध्धम से काटा जाता है वो tool कहलाता है है न? तो basically जो tool की category यहाँ पर define की गई है define की गई है वो उनकी cutting age के according define की गई है cutting age का मतलब जैसे support करिये कि यद tool हमारा कुछ ऐसा हो देखें tool हमारा कुछ ऐसा हो या tool हमारा कुछ ऐसा हो तो इस तरीके से ये सारे tool होते हैं या tool हमारा कुछ ऐसा हो इस तरीके से हो यह इस तरह आप यह प्रोसेस करेगा तो यह सारे हमारे क्या होते हैं तूल होते हैं अब इस टूल की बात करेंगे अगर इस एज को सार्फ कर देंगे यानि कि तीशड़ कर देंगे तो इस एज से कटिंग होने लगेगी यहां पर देखें इस एज को सार्फ क तो इससे cutting होने लगेगी, यहाँ पर देखें, यह age हमारी sharp होती है, यह sharp होती है, इसमें सारी age को sharp करना होगा, तो अब देखें इसमें category कैसे divide की गई है, अगर इस tool को देखें, इसको भी sharp कर दें और इसको भी sharp कर दें, लेकिन फिर भी अगर ऐसा work piece हमारा होगा, इस तरीके करेगा, तो केवल यही cutting age responsible होगी, इसको दो भागों में अलग करने के लिए, अगर इस body को यहाँ पर side में ले आ देंगे, तो यह cutting age responsible हो जाएगी, इस material को cut करने के लिए, मतलब इस तरीके के tool में, चाहे कितनी भी ages को हम sharp कर दें, बट cutting करने के लिए, cutting करते समय, केवल एक age ही active होती है, बांकी सारी ages हमारी किस में होती है, rest condition में होती है, तो जहाँ पर भी ऐसा tool मिले, जिसमें cable और cable एक age cutting करने के लिए responsible हो, तो इस तरीके के tool को कहते है, single point cutting tool, तो इस ही को हम लोग पढ़ते है, spct के नाम से, इसका पुरा नाम क्या होता है, single point cutting tool, अब देखें यहाँ पे, एक दूसरे diagram में हमने देखा था, कि एक पूरा ये cutting age complete है, दूसरे teeth की ये cutting age complete है, जिसे हम milling cutter के नाम से जानते हैं, तो यहाँ पे आप देखें, कि ये पूरी age है, ये पूरी age है, और सारी age ऐसा है, जब एक cutter चलेगा, तो ऐसा नहीं ही कि क एक age ही cutting करेगी, बागी age rest में रहेंगे, सारी age is responsible होगी, cut करने के लिए, तो जहाँ पर भी ऐसा tool मिले, जिस पे more than one cutting age are responsible for material removal, then this type of tool are also called multiple point cutting tool, तो हम उसे कह सकते हैं, M-P-C-T, इसका पूरा नाम लिख देते हैं, देखें, multi point cutting tool, अब इसकी भी category आप देख लीजे, इसकी category कैसे define की गई है, इसको further दो category में classified किया गया है, दो का मतलब ऐसा देखें, जैसे drilling bit आप जानते हैं, उसका diagram यहाँ पे बना दे रहे हैं, देखें, जो drilling bit इस तरीके से हमारी, अभी simple सा diagram देखिए, इस तरीके से बनती है, और यहाँ पर आके इसकी age ऐसे intersect करती है, तो अब इस drilling bit पे यह जो flute होते हैं, यदि इस पे minimum 2 flute होते हैं, maximum 4 या 6 होते हैं, यदि 2 flute होंगे, तो इसका मतलब उस पे 2 cutting edge हमारी generate होगी, और अगर 3 flute होगे, तो 3 cutting edge होगी, और 4 flute होगे, तो 4 cutting edge होगी, तो जिस drilling bit पे 2 flute होगा, उसे हम कहेंगे 2 point cutting tool, तो हम कहा सकते हैं, 2 point cutting tool, और इसका example हम क्या लिख सकते हैं, drilling bit, है ना, next आप देखिए, more than 2 point, यदि 2 से यदि cutting edge होगी, तो हम कहा सकते हैं, more than 2 point cutting tool, और इसका example देख लिजिए, इसका example simple सा, जैसे milling cutter होगया, grinder wheel होगया, hexa blade होगया, साफ होगया, तो इस तरीके से milling cutter, grinding wheel, hexa blade, etc, etc, इस तरीके से यह हमारा होगया multiple point, और single point का example, यहाँ पर note का लिजिएगा, यह तो simple सा आप समझते हैं, lathe tool, sapr, planar, slaughter, या parting tool, है ना, तो यह हम लिख सकते हैं, lathe tool, है ना, parting tool, या etc, इस तरीके से जिसकी केवल एक cutting edge responsible होगी, cut करने के लिए, तो यह थोड़ा सा tool का nomenclature है, अब हम इसके आगे बढ़ते हैं, अब आप इसका skin sort ले लिजे, फिर इसके आगे हम बढ़ते हैं, चलिए, अब देखे student, हमने आपको discuss किया, single point cutting tool, multiple point cutting tool, क्या होते हैं, अब हम लोग उसी के आगे चलेंगे, जैसा हम लोग ने topic start किया आइकॉंस, हम metal cutting process, तो अब इस metal cutting process में, हम लोग single point cutting tool पढ़ लेंगे, फिर multiple point cutting tool पढ़ लेंगे, तो जब हम single point cutting tool पढ़ते हैं, तो उसमें पहले कुछ छोटे-छोटे terminology हम लोग सीख लेते हैं, और फिर आगे हम अपना topic start करते हैं, क्यूंकि जब भी हम कोई material को काटेंगे, और अगर हमें terminology नहीं पता रहेगी, तो हम उसके आगे की चीज़े नहीं सीख पाएंगे, तो चलिए हम बात करते हैं, कुछ important point के बारे में, है ना, important point, तो उस important point में, देखे हम start करते हैं, कुल मिलाकर आप समझे कि आपका topic metal cutting start हो जुका है, यह एक chapter की तरह होता है, तो जैसे हम start कर रहे हैं, point by point, depth of cut, क्या होता है, इसको हिंदी में कहते हैं, cut की गहराई, इसे हम T से represent करते हैं, और यह किस में represent होता है, mm में represent होता है, देखे, यह होता क्या है, तो सबसे पहले समझेगा, कि जब किसी material को हम काटते हैं, तो वो material हमारा दो तरीके के shape में मिल सकता है, देखे, student, या तो वो material rectangular shape में हमारे पास मिल सकता है, या कैसा, cylindrical, cylindrical मतलब जैसा यह object है, तो basically हमारे पास दो ही तरीके का material available होता है, तो दोनों के बारे में हम discuss कर लेते हैं, पहला देखे, for rectangular, और दोसरा हम देख लेते हैं, for cylindrical, rectangular का मतलब इस तरीके का workpiece होगा, और cylindrical का मतलब इस तरीके का workpiece होगा, तो अब दोनों workpiece में, यदि हमें support करिये, इसमें से इतना material को काट के remove करना था, यह हमारे लिए unwanted material हो जाएगा, देखे, जिस material को हम काट कर बाहर निकाल देते हैं, यही material हमारा क्या होता है, unwanted होता है, और suppose करिये, इसमें से यदि हमें इतने material को काट के remove करना था, तो इस तरीके से देखे, दो object हमारे पास मिले, एक rectangular और एक cylindrical, अब दोनों में, जब हम कोई tool को लगाते हैं, देखे, suppose करिये, इसको काटना हो, तो यहाँ पर हम एक tool को लगाएंगे, और tool हम कैसा लगाएंगे, suppose करिये, कि इस तरीके से एक tool लगाएंगे, या इसको हम दूसरी तरफ दिखा देते हैं, ऐसा tool लगाएंगे, देखे, ऐसा tool हम लगाएंगे, तो अब आपने देखा, जब यह tool लगेगा, तो इस tool की कुछ width भी होगी, इस tool की कुछ width भी होगी, अब यह tool कुछ गहराई में जाएगा, और कुछ width को लेकर आगे काड़ता हुआ, चला जाएगा, आगे काड़ता हुआ, चला जाएगा, इसका एक diagram देखे, कटने के बाद यह कैसा दिखता है, उस तरीके का आप देख लीजए, 3D diagram, देखे, हमारे पास workpiece ऐसा था, workpiece rectangular यह पूरा ऐसा था, लेकिन कटने के बाद यह ऐसा हो गया, इतने thickness का हो गया, अगर हमें इतने thickness की requirement थी, तो हमें इतनी thickness को काट कर, अलग करना था, अब इसका मतलब, एक tool हमारे पास ऐसा, यहाँ पर, यह लगा हुआ था, और अगर पहली बार, यानि कि tool यहाँ से चला, और यहाँ तक cut किया, और पहली बार में ही इतनी गहराई, मतलब, tool की cutting edge, single pass में, यहाँ से लेकर, यहाँ तक जाने में, जितना depth of cut लेकर, आगे बढ़ेगा, उसी को हम, depth of cut या cut की गहराई कहते हैं, मतलब, यह tool हमारा, जैसे देखिए, इतना mm एक पास में काटेगा, तो यह हमारी depth of cut कहलाएगी, चलिए, यह तो था हमारा rectangular body के लिए, जैसे यहाँ पे डाइगरा में देखिए, यह tool हमारा इतनी गहराई में, यहाँ से देखिएगा, इतनी गहराई में नीची आया, और य तो tool की cutting है, जितना perpendicular depth लेगी, वह हमारा depth of cut कहलाएगा, किसके लिए, rectangular body के लिए, circular body में देखिए, जैसे cylindrical part था, तो जब इसको हमें काटना होगा, तो cutने के पहले और cutने के बाद, देखिए, diagram कैसा बनेगा, इसमें दो तरीके से हम material को काटते हैं, पहला तो इस तरीके के हमारा cut जाएगा, यह simple सा turning operation होता है, इसमें यह tool हमारा कैसा लगेगा, इस तरीके से tool लगेगा, दूसरे diagram में देखिए, इस तरीके से work piece होगा, और ऐसी भी turning हम करते हैं, जिसे हम taper turning के नाम से जानते हैं, और इसमें इस तरीके से यह tool हमारा लग जाएगा, यह tool हो गया, औ और यह tool हो गया, अब यह work piece इसमें rotate करेगा, और यह भी work piece rotate करेगा, और यह tool, देखे, tool की cutting edge इतना perpendicular हमारी, imping करेगी, यह suppose करिए, tmm imping करके, और आगे बढ़ रही है, और जब यह work piece rotate करेगा, तो जितना cut इस तरफ आएगा, उतना ही cut इस तरफ भी आएगा, तो इसका मतल तब आप यह मत करेगा, कि सर, यह भी T है, और यह भी T है, अगर यह 1 mm है, और यह 1 mm है, तो depth top cut 2 mm हो जाएगी, नहीं, depth top cut 1 mm ही रहेगी, वो इतना cutने की वज़ए से, जब यह work piece rotate हो रहा था, तो यह 1 mm और cut जा रहा था, तो आप यह 2 mm का depth top cut नहीं लेंगे, तो cylindrical work piece में, देखें, यह depth top cut होती है, अब यहाँ पर देखिए, इस diagram देखिए, जब यह turning operation हो रहा था, तो work piece इस तरीके का बनता जा रहा था, तो इसमें आप यह मत कहिएगा, कि यह depth top cut होगी, depth top cut का मतलब, यह जो perpendicular जितनी depth tool हमारा जाएगा, आप देखिए, ध्यान से देखिएगा, इसको हम depth top cut कहते हैं, यह taper या incline में है इसकी cutting edge, लेकिन इसकी depth top cut हमारी यह हो जाएगी, तो इस तरीके से हमारा depth top cut for cylindrical work piece, और depth top cut for rectangular work piece, और यह किस में होगा, mm में होगा, चलिए, आप देखिए, next point discuss करते हैं, feed, next point हम discuss करते हैं, feed क्या होती है, feed का मतलब भरण जिसे हम बोलते हैं, इसे हम F से denote करते हैं, तो देखिए, feed क्या होती है, simple साफ समझेगा, इसको भी हम दो तरीके के work piece से prepare करके पढ़ेंगे, पहला कौन सा, for rectangular work piece, और दूसरा हम for cylindrical work piece, तो समझेगा, feed का मतलब क्या होता है, जैसे देखिए, suppose करिए, rectangular work piece ये था, और इसकी width ये थी, अगर इस पे एक tool हमारा लगे, ऐसे ध्यान से देखिएगा, कोई tool हमारा आए, अब पहले बार में इतनी गहराई में, suppose करिए, tool इतनी गहराई में और इतनी चोड़ाई में, देखिए, ध्यान से देखिएगा, पहले tool आए, इतना material को remove कर दे, मतलब इतनी width में और इतना depth में remove करेगा, फिर क्या करेगा, tool बैक जाएगा, और फिर यहां पर tool आएगा, इस position पे, और इतना material को remove करेगा, next tool back जाएगा और इस position पे आएगा और इतना material को remove करेगा यहां से लेकर यहां तक आएगा फिर back जाएगा फिर इस तरीके से तो single pass में जहां से देखेगा single pass में मतलब tool यहां से यहां तक जब जा रहा था तो वो single pass होता है तो single pass में जितनी width को काटेगा rectangular work piece के लिए tool जितनी width को काटेगा उसी को हम क्या कहते हैं feed कहते हैं है ना तो width of cut इसको ऐसा हम लिख सकते हैं width of cut यहां देखिएगा width of cut in single pass is called feed is called feed और यह feed भी हमारी किस में होगी mm में होगी mm में हम क्यों लेते हैं वो भी देखिएगा यह क्या है हमारा metal है और tool भी हमारा metal है अगर हम बहुत जादयानी की centimeter या meter में ले लेंगे तो बहुत जादा force लगाना पड़ेगा बहुत जादा चोड़ाई में ले लेंगे तो force जादा लगाना पड़ेगा जिससे हमारा tool फेल हो सकता है work piece फेल हो सकता है या पीछे लगी हुई machine फेल हो सकती है तो इसलिए हम बहुत पतले पतले width को काड़ते हैं तो यह हमारा होता है mm में चलिए यह तो हो गया rectangular work piece के लिए कि single pass में जितनी width आपकट होगी वह हमारा क्या कहलाएगा width कहलाएग cylindrical के लिए क्या होता है चलिए यह थोड़ा सा tough है देखें ऐसे suppose करिए कि यह हमारा work piece था यहाँ पर देखें यह work piece था और इस तरीके से यह cut होता हुआ आगे बढ़ रहा था यह अपने axis of rotation को rotate कर रहा था और tool हमारा ऐसा लगा हुआ था यह हमारा हो गया tool अब आप देखें यह tool की cutting है जितनी जा रही थी यहां से लेकि यहां तक यह तो आपको याद आ गया होगा यह क्या है depth of cut mm में है depth of cut mm में है अब देखें tool इस direction में v velocity से आगे बढ़ रहा रुक जाएगा और workpiece rotate करता रहेगा तो एक ही जगा turning होती रहेगी या तो हम tool को आगे बढ़ाएंगे या workpiece को आगे बढ़ाएंगे तो हम turning operation में workpiece को एक जगा fix कर लेते हैं वर्कपीस को एक जगा fix कर लेते हैं और इसको nrpm पे rotate कराते हैं और टूल को आगे बढ़ाते हैं तो इस तरीके से ये हमारा होता है अब देखिएगा जब ये इस velocity से आगे बढ़ रहा होगा तो ध्यान से देखिए सपोर्च करीक ये वर्कपीस एक rpm speed में घूमेगा मतलब वर्कपीस के एक बार पूरा rotate होने में टूल थोड़ी दूरी आगे बढ़ेगा फिर वर्कपीस के दूसरी बार अगर हम उसे slow motion में देखे हैं तो वर्कपीस एक बार rotate करा सपोर्च करिए कि ये वर्कपीस है ये वर्कपीस ऐसे पूरा rotate हुआ एक बार तो ये टूल थोड़ा सा आगे बढ़ेगा फिर ये दूसरी बार rotate करेगा तो थोड़ा सा और आगे बढ़ेगा तीसरी बार करेगा तो थोड़ा सा और आगे बढ़ेगा तो जो टूल के हर rpm पे वर्कपीस के हर RPM पे टूल जितनी थोड़ी थोड़ी दूरी आगे बढ़ेगा उसी छोटी छोटी दूरी को हम क्या कहते हैं फीड कहते हैं और किसके लिए सिलेंडिकल वर्कपीस के लिए उस बात को आप रेक्टेंगुलर में मत लगा दीजेगा तो सिलेंडिकल वर्कपीस के लिए हमारी फीड क्या होगी देखें टूल ट्रेवेल्ड ये टूल हमारा क्या करेगा ट्रेवेल करेगा ट्रेवेल्ड डिस्टेंज इन देखें टूल जो डिस्टेंज ट्रेवेल करेगा इन वान रिवलूशन आफ वर्कपीस वर्कपीस के एक रिवलूशन में टूल द्वारा चली गई दूरी हमारी क्या कहलाएगी सपोच करिए एक रिवलूशन में इतना दूरी आगे बढ़ेगा दूसरे रिवलूशन में इतना दूरी आगे बढ़ेगा तीसरे में इतना दूरी अगर हम इसे F1, F2, F3 देखें माल लिजे F1, F2, F3 देखें और ध्यान से देखिएगा अगर ये वर्कपीस की स्पीड सपोज करिए N बराबर 1000 RPM हो या 500 RPM कुछ भी हो मतलब इसकी स्पीड अगर हम constant रख दें इस वर्कपीस की स्पीड हम constant रख दें और टूल की स्पीड को भी हम constant रख दें तो उस समय F1 बराबर, F2 बराबर, F3 मतलब हर RPM पे ये टूल हमारा same distance पे आगे बढ़ेगा और वही पर better machining हमारी achieve होती है तो इस तरीके से हमारा होता है feed for cylindrical वर्कपीस अब इसमें देखें जो एक्जाम में पूछा गया question है आप से ये नहीं पूछा जाएगा कि cylindrical वर्कपीस के लिए feed क्या होती है तो आप वहाँ पे ये थोड़ी नहीं बताएंगे कि ये sir वर्कपीस की एक्रिवलूसन में टूल द्वारा चली गई दूरी होती है तो वहाँ पे आपका जो question पूछा जाता है वो true feed और normal feed के बारे में पूछा जाता है तो देखें अब जो हम बताने जा रहे हैं उस पे धान दीजिएगा हम यहाँ पे लिख रहे हैं types of feed types of feed मतलब भरण के प्रकार अब इसमें देखेंगा इसको basically और यह चीज़ ध्यान रखेंगा कि यह किसके लिए है cylindrical के लिए है यह rectangular पर apply नहीं होगा cylindrical के लिए एक हमारे पास normal feed जिसे हम F for feed and for normal feed के नाम से जानते हैं और दूसरा आप देखिएगा यह होता है true feed जिसे हम F T T for true, F for feed के नाम से जानते हैं तो समझ यहगा true feed और normal feed क्या होती हैं ऐसा देखिए जब यह work piece cylindrical हो और tool इस तरीके से perpendicular लगा हो देखिए यह tool हमारा हो गया अब इस तरीके से वो एक step में इतनी दूरी तैं करेगा अगले में इतनी करेगा तो यह जो हमारी F होगी यह हमारी क्या होती है FN मतलब normal feed होती है दूसरे में आप देखिएगा जब यह diagram अभी हमने बना था taper turning के लिए तो यहाँ पर थोड़ा सा ऐसे देखिए देखिए अब यह tool हमारा इस तरीके से लगा हुआ है actual में देखिए actual में क्या होगा जब यह tool one turning operation करेगा तो tool की cutting यह जैसी है तो देखिए यह ऐसी cut करेगा अगर इसको हम थोड़ा सा ऐसे आपको दिखाना चाहें तो देखिए यह क्या होगा tool ऐसा आगे बढ़ा मालिजे एक turning में इतना operation आगे बढ़ा दूसरे turning में इतना operation आगे बढ़ा तीसरे turning में इतना operation आगे बढ़ा और चौथे में इतना आगे बढ़ा तो इस तरीके साथ देख रहा है लेकिन यहाँ पे अगर हम ऐसे perpendicular अगर यहां से draw करना चाहें तो ध्यान से देखिएगा देखें actual में तो tool इस direction में आगे बढ़ रहा है लेकिन cutting इस direction में आपको सो ऐसे होगा कि cutting इस direction में हो रही है तो यह जो आपका दिखाई दे रहा है यह आपको किस तरीके का दिखाई दे रहा है नॉर्मल फीड के बरापर दिखाई दे रहा है तो इसे हम कह सकते है नॉर्मल फीड FN लेकिन cutting इस direction मोरे माल यह कि one revolution में इतनी cut करेगा another revolution में इतनी cut करेगा तो यह वाली जो distance होगी उसी को हम कहते है true feed तो यहां से आपको समद में आया होगा नॉर्मल फीड और true feed नॉर्मल फीड क्या होती है यह जो work piece होता है यह work piece के axis के parallel चलती है बस इतना ही आप difference समझेगा कि normal feed work piece के axis के parallel होती है और true feed क्या होती है not parallel होती है not parallel मतलब किसी angle पे inclined होती है इसको थोड़ा सा zoom करके जो exam में question पूछा जाता है वहाँ पे आपको दिखा देते हैं देखें suppose करिए suppose करिए कि यह हमारा tool हो गया यह हमारा tool हो गया देखें tool actual अगर 3D में देखा जाए तो इस तरीके से होता है और यह tool यही tool आपका यहाँ पे लगा हुआ है लेकिन अभी हम केवल 2D की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे देखें यह tool हो गया अब क्या होगा इस tool पे थोड़ा से हम आगे बढ़ा दें देखें ऐसे हम आगे बढ़ा दें आप देखें इस direction में जो जा रहा होगा इस direction में मतलब क्या tool axis के parallel जो जा रहा होगा यदि हम इसे tool axis के parallel वाले को क्या माल ले fn माल ले यानि की normal fit तो यही है और यदि इस cutting edge पर tool की cutting edge पर देखें यह हमारा यहाँ से आपको दिखाई दे रहा है यह हमारी क्या होगी ft होगी अब इसी कोवम लोग देख लेते हैं कि यह ft कितना होता है वह exam में आता है देखें एक चीद ध्यान दिजेगा आगले lecture में आपको बताएंगे इस वाले angle को हम side के नाम से जानते हैं side का मतलब होता है side cutting edge angle इसी का दूसरा नाम होता है major cutting या इसी का दूसरा नाम होता है principal cutting age angle और इसकी value 15 से 30 degree 15 to 30 degree के बेच मतलब यह total value 15 से 30 degree के बेच में vary करती है जब हम tool nomenclature पढ़ाएंगे तो वहाँ पर आपको सारे tool angle पढ़ाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि यह side cutting edge angle होता है चलिए अब इस पर आगे हम proof कर लेते हैं देखे अगर ध्यान से देखे यह साई होगा तो यह 90 degree है और यह 90 degree है यह साई है 90 minus side हो जाएगा अब अगर हम इस angle की बात करें देखे इस angle की बात करें तो यह वाला angle हमारा कितना हो जाएगा देखे यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको यह 90 degree दिखाई दे रहा है यह total 90 degree दिखाई दे रहा है और यह 90 minus side है 90 minus 90 plus साइ यह आपर में cancel out हो जाएगा और इसकी value किसके बराबर आजाएगी साइ के बराबर में आजाएगी means is equal to साइ देखे यह साइ हो गया और यह 90 हो गया जहां से देखे यह साइ और यह 90 और यह हमारा fn है और यह हमारा ft है तो जो यह वाला angle है इसी angle के according हम triangle को so करते हैं तो इस angle के according यह हमारा base हो जाएगा यह perpendicular हो जाएगा और यह hypotenuse हो जाएगा मतलब इसे हम आधार कहेंगे इसे lump कहेंगे और इसे हम card कहेंगे तो इस तरीके से देखे हमें क्या क्या चीज़ पता है यह पता है इसकी value हमने क्या जियूम किया था ft के बराबर जियूम किया था और हमने इसकी value fn के बराबर में जियूम किया था यह तो हमें पता नहीं था तो जब हमें आधार पता हो और कर्ण पता हो मतलब base और hypotenuse पता हो तो फार्मूला हमारा क्या लगता है, cos theta लगता है तो यहाँ theta की जगा, क्या value ले लेंगे si ले लेंगे तो cos theta is equal to, आपको पता है आधार बटे कर्ण means base upon hypotenuse होता है तो यहाँ से देखिए आधार, oblique, कर्ण तो यहाँ से देखे base आपका कितना है, base को हमने ft माना हुआ था, तो यह हो गया cos size equal to ft upon यह हमने hypotenuse कितना माना था fn माना था, तो यहाँ से अगर ft की value यानि की actual true feed की value अगर हमें निकालनी हो, तो इसका multiplied यहाँ पे हो जाएगा, fn cos size यह आपके लिए very very important formula होता है very very important formula होता है लगभग लगभग objective में पूछ लिया जाता है या तो normal feed की value दी रहती है, और true feed निकालने के लिए पूछ लिया जाता है, या चार objective बना देगा, जिसमें तीन अलग difference formula होंगे, और एक यह भी formula रहेगा, ft is equal to fn cos size तो इस तरीके से यह हमारी normal feed define होती है तो यहां से हमने define किया types of feed के बारे में तो I hope Park को अच्छी तरीके से feed के बारे में clear हुआ होगा इसको भी skin sort ले लीजे, फिर हम आगे बढ़ते हैं चलिए, यह important terminology हमारी चल रही है metal cutting में अब चलिए, अब थोड़ा सा हम लोग width cutting और chip के बारे में देख लेते हैं अब हमारी terminology ही चल रही है तो जैसे देखिए हम पहले cutting speed पूँ थोड़ा सा discuss कर देते हैं हमारा अब ही चला depth top cut फिर हमारा चला feed फिर हमारा cutting speed देखिए cutting speed का मतलब क्या होता है यह भी हमारा दो work piece के लिए होगा पहला rectangle और दूसरा हमारा cylindrical work piece देखिए rectangular के लिए यह work piece था और यह tool माल लीजे माल लीजे यह tool हो गया अब यह tool आगे बढ़ेगा तो यहां तक इसे आगे बढ़ना है जितनी दूरी जाने में जितना समय लेगा simple सी बात है वही cutting speed कहलाती है speed का मतलब distance upon time यह दि हम इसे V से represent करें तो cutting speed V is equal to distance upon time मतलब इतनी दूरी जाने में कितना समय लगेगा वही हमारी क्या हो जाएगी cutting speed हो जाएगी है ना इस तरीके से यह हमारा हो गया meter per minute में हो जाएगा meter per minute में हो जाएगा और cylindrical work piece के लिए हमारा क्या हो जाएगा इसके लिए देखिएगा ऐसे देखिए एक तो हमने इस तरीके से cylindrical में machining कर रहे थे और दूसरी हम इस तरीके से machining कर रहे थे दोनों में यह tool हमारा लगा है जाथा देखिए इसमें क्या हो रहा है tool इस direction में चल रहा है लेकिन आप देखिए इसके पूरी periphery को कारता हुआ आगे बड़ा tool भले ही आगे नहीं जा रहा है लेकिन इसके घूमने की वज़े से पूरी इसकी periphery मतलब परिद भी कट रही है तो इस तरीके से इसकी जो cutting speed होगी cutting speed यदि हम VC, c for cutting, v for speed इसको हम VC लिख दे रहा है तो VC is equal to देखिए पाई इसकी क्या होती है इसकी पूरी परिद हो गई d इसका क्या होता है वर्कपीस का diameter होता है n इसका क्या होता है इस वर्कपीस की RPM होती है upon 1000 pi d n upon 1000 यह होता है इस तरीके से यह होता है चाहे इसके लिए चाहे इसके लिए दोनों के लिए इसमें भी यह परिद कटेगी और इसका diameter d होगा और इसमें भी परिद कटेगी इसका diameter d होगा इसको हम note कर दे रहा है यहाँ पर देखे, where d is equal to, यहाँ पर देखे, d is equal to die of workpiece, die of workpiece and n is equal to rpm of workpiece, rpm of workpiece, और इसका देखे, यदि हम vc is equal to pi d n upon 1000, और unit हम किसमें ले ले, meter per minute में ले ले, यदि हम इस meter को mm में convert कर दें, और इस minute को second में convert कर दें, तो देखे, vc is equal to, या cv is equal to, यह pi हो गया, यह d हो गया, n हो गया, meter को mm में convert करेंगे, तो 1000 से multiplied करना हो जाएगा, तो यह हो जाएगा mm, अपान यह 1000 पहले से था, into, देखे, यह minute था, इसको second में convert करेंगे, तो 60 से multiplied करना होगा, तो यह 1000 से 1000 cancel out हो जाएगा, then जो cutting velocity, vc is equal to आएगी, pi d n upon, कितना हो जाएगा, 60 mm per second, तो यह दोनों फार्मूले, याद रखिएगा, हर जगा काम आता है, कभी-कभी एक objective numerical में इसीदे फार्मूले पर position आ जाता है, या कभी-कभी फार्मूला ही आ जाता है, तो pi d n upon 60 mm per second, या pi d n upon 1000, किसमे meter per minute, तो इस तरीके से, यह हमारा है cutting speed, अभी हमने simple cutting speed के बात की है, अभी इस पर chip velocity होगी, tool velocity होगी, shear velocity होगी, वो आगे की बात होगी, आगे हम describe करेंगे, कि tool velocity क्या होती है, shear velocity क्या होती है, chip velocity क्या होती है, इन तीनों में relation क्या होता, जैसे vs, vc और vr में relation क्या होता है, तो इस तरीके से यह होगा, तो देखे student, आज के topic में हमने आपको यहां तक discuss किया, अब आपको next topic में हम discuss करेंगे, चिप के बारे में, कि chip हमारी क्या होती है, कितने प्रकार की होती है, उस chip की length क्या होती है, chip की width क्या होती है, चिप की thickness क्या होती है, है न चिप के velocity क्या होती है, देन आपको हम उसी पे discuss करेंगे, types of chip के बारे में, फिर उसके आगे हम discuss करेंगे, searinger और different types of tool के normal culture के बारे में तो I hope आप आपको आज का सारा lecture समन में आ गया होगा आगे हम लोग इसी topic के साथ मिलेंगे तो चलिए आज हम अपने class को यहीं पर stop करते हैं Thank you